अस्सलाम वालेकुम गाइस, उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। जैसा कि आप लोगों को पता है भाई, आज से तीन महीने पहले मैंने इस चैनल पर अपलोड की थी पबजी की वीडियो, जिसके नीचे मुझे भाई रिक्वेस्टें आने लग गई कि यार Fortnite खेलो यार, Fortnite खेलो। मैंने कहा चलो ठीक है यार, अगर मुझे रिक्वेस्टें आ ही रही हैं तो खेल लेता हूँ। तो मैं आप लोगों को बताता हूँ, मुझे पूरे एक बंदे की रिक्वेस्ट आई थी कि यार आप Fortnite खेलो। एक बंदा कॉमेंट करके मुझे कहता है यार भाई Fortnite खेलो। मैंने कहा चलो ठीक है यार, इतने इतने लोग इसरार कर रहे हैं तो खेलनी पड़ेगी। इसीलिए यार मैंने Fortnite डाउनलोड की और Fortnite को ओपन किया। खैर डाउनलोडेड तो मेरे पास पहले से थी, झूठ क्यों बोल रहा हूँ, ठीक है। तो Fortnite मेरे पास पहले से डाउनलोडेड थी, तो मैंने जल्दी से उसे ओपन किया और भाई मैंने कहा आज ऐसा गेम प्ले बनाऊंगा कि दुनिया हैरान रह जाएगी, ninja शर्मा जाएगा कि यार ये कौन सा Fortnite का प्लेयर आ गया है। तो इसीलिए यार मैंने Fortnite स्टार्ट की और भाई फ़ौरन से ही मैंने यहाँ पर लैंडिंग की। एक अच्छी सी जगह पर लैंडिंग करने वाला हूँ। आप लोग देख रहे हैं सामने की तरफ में प्यारे प्यारे मार्कर्स मैंने लगाए हुए हैं। यहाँ पर मैं उतरूँगा और सारे बंदों को ऐसे फिनिश कर दूंगा और भाई विक्ट्री लेके जाऊँगा। आज तो विक्ट्री करनी करनी है। बट मुझे एक सॉल्यूशन बताओ यार, ये जब मैं पैराशूट खोलता हूँ तो ये बंदा इतना स्लो लैंड करता है, पता नहीं क्या ड्रामा है। खैर यहाँ पर लैंड होते हैं और सामने एक बंदा आया। इस फिलहाल मैं नीचे छलांग मारता हूँ, इससे यार बचता हूँ, गन उठाता हूँ। यार ये तो मुझे नहीं पता था ना कि ऐसे मतलब गिरने से मर जाता है, ये तो ट्राई गेम थी यार। खैर छोड़ो, अभी मैं देखो कैसे बंदे मार रहा हूँ, आप लोग देख रहे हो। ये इस बंदे को देखना कितना डैमेज दूंगा, ये हेड लगेगा इसको देखो। यार ये तो लॉबी में था यार, मैं हमें टाइम ज़ाया कर रहा था, अजीब पागल गधा हूँ यार मैं भी।
ज्यादा ओवर एक्टिंग कर रही है मेरे बेटे।
अब मैं पिछली वाली गेम हारा हूँ, जैसा कि आप लोगों को पता है मैंने जंप किया था और मैं मर गया था। तो इसीलिए यार मैंने अपने साथ अपने जैसे एक प्रो प्लेयर ninja के छोटे भाई क्रिंजा को बुलाया था। तो यार आपको अगर नहीं पता क्रिंजा कौन है, तो यार ये मेरा छोटा भाई शारिक जिसका नाम है, तो मैं इसे क्रिंजा बुला रहा हूँ। इसे मैं प्यार से खारिश भी बुलाता हूँ, लेकिन कोई मसले वाली बात नहीं है। तो अभी हम गेम स्टार्ट करते हैं यहाँ पर और हम एक अच्छी सी जगह पर लैंड करेंगे और यहाँ पर बहुत सारे बंदे भी आएंगे। देखना बहुत मज़ेदार गेम प्ले होगा। अब मैं गिर के मरूंगा नहीं यार, क्योंकि पहले भी मैं आपकी नज़रों में एक बार गिर के मर चुका हूँ यार, ऐसे बार बार नज़रों में नहीं गिरूंगा। तो इसीलिए यार मैं यहाँ पे आया हूँ और मैं गन वगैरह उठाऊंगा और ये गेम प्ले मज़ेदार होगा ऑब्वियसली, क्योंकि यार मैं मैं खेल रहा हूँ तो यार मज़ेदार तो होगा, ठीक है। तो इसीलिए मैं यहाँ पर एक गोलियों का एमओ एमओ का वो जो क्या होता है यार, ये बस आएगा नहीं होता है गेम में, तो चलो खैर जो भी है, मैं यहाँ से गोलियाँ उठा लेता हूँ गाइज और ये लकड़ियाँ वगैरह तोड़ता हूँ, लोहा वगैरह तोड़ता हूँ और इससे हमें आयरन मिलता है, जिससे हम अपने लिए एक शील्ड वगैरह बना सकते हैं, जैसा कि दूसरी गेम्स में होता है फ्री फायर वगैरह और दूसरी बहुत सारी गेम्स में। तो फिलहाल मैंने सोचा कि यार फिर मैं नीचे गिर के मर गया हूँ, लेकिन नीचे पानी था यार, लकीली मैं यहाँ पर बच जाता हूँ, क्योंकि यार ऑब्वियसली पानी के अंदर गिरा हूँ तो यार पानी के अंदर गिरने से तो नहीं मरता, इतनी तो रियलिटी है गेम के अंदर। चलो खैर अभी जल्दी से ऊपर जाता हूँ और भाई ये पता नहीं क्या चीज़ पड़ी थी, ये मैंने उठा लिया। और शारिक कहता है कि कोई बंदे उसे पता नहीं डैमेज दे रहे हैं, मार रहे हैं, तो मैंने कहा यार चलो शारिक के पास चलते हैं, क्योंकि यार वो इतना प्रो प्लेयर बस बनता ही है, है तो नहीं, क्योंकि उसके साथ मेरा एक गेम प्ले आने वाला है पबजी के अंदर वन we one का, तो वो भी देखना बहुत जल्द आने वाला है, पता नहीं एक दो महीने तक आ जाएगा, ठीक है। तो अभी हम जल्दी से ऊपर चढ़ते हैं भाई, और ये देखो शारिक यहाँ पर तैरता तैरता आ रहा है और शारिक कह रहा है कि सामने बंदे हैं। मैंने कहा चलो देखते हैं, मैं यहाँ पर आगे की तरफ जाता हूँ और आप लोग भी देखिएगा वो सामने की तरफ से बंदे आ रहे हैं और वो शारिक को ख़तरा दे रहे हैं, नीचे की तरफ वो देख रहे हैं आप लोग। तो मैं यहाँ पर कोशिश करता हूँ, बहुत सारे शॉट मारता हूँ, बट यार एक भी शॉट उनको लगता नहीं है। पता नहीं क्या वो बहुत अच्छा मतलब आगे से जिगल वगैरह कर रहे थे, रिफ्लेक्स अच्छा था उनका, तो इसीलिए वो बच जाते हैं। और भाई Fortnite लगती आसान है देखने में, बट इतनी आसान है भी नहीं। और अभी हमारा लेवल भी लो है तो हमारे साथ इतने प्रो प्लेयर आते भी नहीं है, बट फिर भी यार इतने डेंजरस डेंजरस प्लेयर्स आए हैं। मैं आपको आगे गेम प्ले में दिखाता हूँ। तो फिलहाल ये देखिएगा कि शारिक यहाँ पर मारने की कोशिश कर रहा होता है, बट शारिक मार नहीं पाता। तो इसीलिए यार मैं यहाँ पर इन बंदों को एक एक बंदे को तो मैं यहाँ पर नॉक करूँगा। देखना है सामने जो फिर रहा है ना, इसको दो पड़ी नॉक हो गया। स्नाइपर की दो पड़ती है यहाँ पर और नॉक हो जाता है बंदा। वैसे तो पबजी के अंदर तो एक ही पड़ती है, लेकिन यहाँ पर दो मारनी पड़ती हैं। तो यहाँ पर मैं इसको फिनिश कर देता हूँ, एलिमिनेट कर देता हूँ भाई। यहाँ पर आ, इसको एलिमिनेट करके मैं दूसरे बंदे को देखता हूँ और दूसरे वाले को भी नॉक कर देता हूँ। यार ये स्नाइपर का मज़ा है, दूर खड़ा होकर मैं मार रहा हूँ, शारिक को जो है वो कंफ्यूज कर रहा है। तो ये वाला सीन है, मैंने यहाँ पर दोनों को फिनिश कर दिया। और भाई देखो फिर ninja का छोटा भाई, मतलब ninja का बड़ा भाई बन गया हूँ मैं, और शारिक ninja का छोटा भाई क्रिंजा। तो ये ज़बरदस्त गेम प्ले हो जाता है यहाँ पर हमारा। तो अभी हम लोग यहाँ से जाने का फैसला करते हैं। मैं शारिक को कहता हूँ चलो शारिक यहाँ से जाते हैं, बंदे वगैरह ढूंढते हैं। यार हम प्रो प्लेयर्स हैं तो यार बंदे ढूंढे बगैर तो हम रह ही नहीं सकते ना। ऐसे फ्री घूमने का क्या फ़ायदा जब बंदे ही नहीं मार रहे हम लोग, तो मज़ा ही नहीं आता। तो यहाँ पर ये क्रिंजा काफ़ी गंदा बाइक चला रहा होता है, तो मैं कहता हूँ वो शारिक क्रिंजा मुझे दे दो यार, ये मेरा बाइक मैं ही चलाता हूँ, ठीक है, तुमसे नहीं चलेगा, मैं गोलियाँ शोलियाँ मारता हूँ, बाइक इससे खींच लेता हूँ, तो फिर मैं चलाता हूँ और देखना कैसा आपका भाई फुल राइडर होता है। और भाई ड्रिफ्टिंग चेक करना भाई की। तो अब यहाँ पर शारिक को ज़रा जोश चढ़ जाता है और वो पुरानी फिल्मों वाले डाकुओं की तरह यहाँ पर फायरिंग वगैरह करने लग जाता है। तो मैं यहाँ पर बाइक को फुल भगा के ले जाता हूँ और भाई की ड्राइविंग चेक करो यार, एक टायर फटा हुआ है फिर भी देखो यार कैसे बाइक चला रहा हूँ। तो गाइस अब यहाँ पर आधे रास्ते में शारिक तो यहाँ पर उतर जाता है और मुझे शारिक बताता है कि सामने बंदे आ गए हैं। तो मैं जल्दी से अपनी स्नाइपर निकालता हूँ और भाई बंदों को देखता हूँ। और यहाँ पर मुझे एक बंदा नज़र आता है, उसको मैं थोड़ी सी मारता तो हूँ बट लगती पता नहीं उसको क्यों नहीं है। अब लगी उसको फिफ्टी का जो है डैमेज पड़ता है। और यहाँ पर दूसरा एक बंदा मुझे नज़र आता है, तो मैं इसको तो यार मार सकता होता हूँ। तो मैं इसको सामने की तरफ फिफ्टी का डैमेज देता हूँ और हंड्रेड का डैमेज पड़ा भाई इसको। और भाई नॉक हो जा, नॉक हो गया भाई, नॉक हो गया, क्या बात है, ज़बरदस्त यार। तो गाइस अब वो बंदा नॉक होके कवर में आने की कोशिश करता है और उसका जो दूसरा टीममेट होता है वो मुझे भाई डैमेज देने पे लगा होता है। तो मैं भी उसका कवर तोड़ने की कोशिश करता हूँ और भाई उसकी ये जो बनाई हुई दीवारें होती हैं ये तोड़ने की कोशिश करता हूँ। तो जल्दी से मैं हेल्थ भी लगा लेता हूँ, बट हेल्थ तो मेरी फुल है यार, मैं क्या पागलों की तरह हेल्थ लगाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो जल्दी से वापस अपनी स्नाइपर निकालता हूँ और मैं इसकी दीवारें वगैरह ये जो बनाई हुई हैं सारी तोड़ने की कोशिश करता हूँ। तो वो जिस बंदे को रिवाइव दे रहा होता है मैं सोचता हूँ यार मैं उसे फिनिश कर दूँ जल्दी से यार, बट मेरी स्नाइपर की गोलियाँ यहाँ पर ख़त्म हो जाती हैं और काफ़ी ज़्यादा ख़तरनाक सीन हो जाता है। तो मैं दूसरी साइड पे भागने की कोशिश करता हूँ। मैं शारिक को बताता हूँ यार मेरी स्नाइपर की गोलियाँ ख़त्म हो गई हैं। तो शारिक मुझे बताता है यार वो बंदे पानी में से आने की कोशिश कर रहे हैं तो जल्दी से जाओ।
और तुम उन्हें ढूंढ के मारो। तो मैं कहता हूँ यार वो किस साइड पे आ रहे हैं, तो शारिक मुझे बताता है वो सामने की तरफ से आ रहा है बंदा। तो यार मैं जल्दी से जाता हूँ, वो मछली बन बन के पता नहीं कौन कौन से जंप कर करके आ रहा होता है वहाँ से। तो मैं जल्दी से निकलता हूँ और मैं कहता हूँ यार शॉर्ट गन से ही मैं इसको मार सकता हूँ। तो मैं सामने की तरफ निकलूंगा और सामने बंदा आया, एक लगी, दूसरी दूसरी नहीं, लग जा लग जा लग जा, नॉक हो गया भाई। डैमेज बंदा था क्योंकि यार इसको शारिक ने पहले ही डैमेज किया होता है, तो वो मुझे बताता है तो यार इसको फिनिश कर दो। तो मैं इसे फिनिश करता हूँ और तभी ऊपर से उस बंदे का टीममेट मुझे मारने की कोशिश करता है। तो मैं जल्दी से स्नाइपर निकालूंगा, बट मुझे स्नाइपर की गोलियाँ अभी तक नहीं मिली यार, ये क्या ड्रामा है। तो यहाँ पर एक नॉक हुए हुए बंदे को फिनिश कर देता हूँ जो कि शारिक ने नॉक किया होता है। तो गाइस अब मेरे यहाँ पर चार किल हो जाते हैं और मुझे मिलता है ये हथौड़ा, और ये हथौड़ा भाई बहुत ही ज़बरदस्त है। मैं इसे नीचे मार रहा हूँ, मैं उड़ क्यों नहीं रहा यार, इस हथौड़े से हम जंप भी कर सकते हैं बहुत ही ऊंचा। तब मुझे पता चलता है यार थोड़ी देर के बाद कि राइट क्लिक से हम इस हथौड़े को जब मारेंगे तब ये जंप करेगा। मैं पहले लेफ्ट क्लिक से मारने लगा हूँ गधे की तरह, बट ये उड़ता ही नहीं है और ये जंप ही नहीं उठाता। अभी मुझे पता चलेगा कि यार ये राइट क्लिक से मारेंगे तब हम उड़ेंगे। तो ये देखो ऐसा ज़बरदस्त जंप लगता है ना यार, दिल को सुकून आता है, इतने मज़े का जंप लगता है। तो खैर मैं यहाँ पर दोबारा से एनिमीज़ की तलाश में लग जाता हूँ और भाई मैं देखता हूँ कि कोई बंदा मिल जाए, बट यहाँ पर शारिक जो है मस्तियाँ कर रहा होता है, तो मैं इसे भी हथौड़े से उड़ाऊँगा, देखना कितना ज़बरदस्त उड़ाऊँगा। तो यार ये देखो ना भाई, ज़्यादा ही प्रो प्लेयर नहीं बनना मेरे सामने, बाइकों पर ड्रिफ्टिंग करोगे मेरे सामने हैं भाई। ninja के छोटे भाई क्रिंजा, तुम अभी क्रिंजा ही हो, मैं ninja हूँ, ठीक है। तो इसीलिए मैं यहाँ पर स्लाइडिंग वगैरह करता हूँ और भाई ज़बरदस्त तरीके से इसका बाइक भी जो है पानी में डुबा देता हूँ। तो यार ये यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा दुखी हो जाता है। तो मैं यहाँ पर बेरीज़ वगैरह कंज्यूम करता हूँ और भाई बेरीज़ खाने के बाद काफ़ी ज़्यादा मेरी जो है हेल्थ बढ़ने लग जाती है और भाई अच्छा लगता है मुझे, ठीक है। और सामने की तरफ से एक बंदा आता है तो मैं इसे थोड़ा सा डैमेज देता हूँ और भाई ये देखो डैमेज के बाद फ़ौरन एलिमिनेट कर दिया भाई ने, ख़त्म भाई, दिमाग ख़राब नहीं करना, हेड शॉट दिया सीधा, ठीक है। हेड शॉट नहीं था, सॉरी डिस्टेंस शॉट था। तो यार मुझे समझ नहीं आई, लेकिन कोई नहीं, चलो चलता है यार। तो अभी मैं दोबारा से बंदों की तलाश में निकलता हूँ यार, बंदे चाहिए ना, ऐसे तो खेलते नहीं है ना हम लोग, बंदे चाहिए भाई। जब जब बंदे मिलेंगे तो हम लोग खेलेंगे, नहीं तो गेम काट देंगे Fortnite. प्रो प्लेयर्स को जब तक बंदे नहीं मिलते यार उनको खेलने का मज़ा ही नहीं आता यार। इसीलिए मुझे यहाँ पर बंदा नज़र आता है तो मैं उसे यार मारने की कोशिश करता हूँ और मैं दोबारा कोशिश करूँगा यार, सही से लगी नहीं इसको, पता नहीं क्या कर रहा है, मस्तियाँ कर रहा है मेरे साथ। और यहाँ पर मुझे लग रहा है कि एक और बंदा भी है इसके साथ, खैर देखते हैं अब ये यहाँ पे छुप रहा है गाइस मेरे से, पता नहीं क्या मस्तियाँ कर रहा है यहाँ पर ये बंदा। खैर मैं दोबारा से कोशिश करूँगा इसे मारने की। आगे जाते हैं यार, रीलोड करके आगे जाएंगे भाई, डरना तो है ही नहीं। तो इसीलिए मैं जल्दी से आगे जाता हूँ गाइस। और सामने ही बंदा है भाई, प्रो प्लेयर हूँ ना, मारे बगैर तो मज़ा ही नहीं आएगा। तो यार शारिक यहाँ पर ऊपर उससे फाइट ले रहा होता है, मेरी हेल्थ कम होती है तो मैं चाहता हूँ यार मेड वेड लगा लूँ, तो जल्दी से मेड वेड लगा रहा होता हूँ यहाँ पर मैं। और भाई बंदे ने मुझे नॉक कर दिया यार, क्या अजीब आदमी है यार, कसम से दिमाग ख़राब कर दिया। शारिक को मैं कहता हूँ यार शारिक आओ जल्दी से मुझे रिवाइव दे दो, और शारिक गधों की तरह यहाँ पर आता है भाई, पक्का इसका नाम मैंने सही रखा हुआ है, इसे कोई खारिश होती है। मैं कहता हूँ रिवाइव दे दो मुझे, उठा के फिर रहा है गधों की तरह, जल्दी से रिवाइव नहीं दे रहा, पागलों की तरह जा रहा है। मैंने कहा रिवाइव दो, अब देखो यार ये हालत कर दी है यार, सच में इसका नाम क्रिंजा सही है यार, ये ninja का छोटा भाई है, तो मैं ninja हूँ यार, ये क्रिंजा है, बस हरा दिया यार, जलील आदमी है बहुत ही। तो गाइस सारे लोग कमेंट में स्पैम करना शारिक इज इक्वल टू खारिश, ठीक है। <laughs> मजाक कर रहा हूँ, ठीक है, कर देना यार, वैसे इतनी भी बुरी बात नहीं है, मजाक कर रहा हूँ, ठीक है। इसका नाम मैंने खारिश रखा हुआ है गाइस, मैं इसे घर में भी शारिक खारिश बुलाता हूँ। तो यार इसका काफ़ी प्यारा नाम है, ठीक है। तो गाइस अब हमारा यहाँ पर नेक्स्ट मैच स्टार्ट हो जाता है और भाई अभी हम लोग कहते हैं कि यार अब अच्छा खेलना है, विक्ट्री तो पक्का करनी है। तो गाइस मैं आप लोगों को पता है जो भी मैच खेलता हूँ यार विक्ट्री गेम से खेलता हूँ कि यार विक्ट्री मिलेगी, बट यहाँ पर काम ख़राब हो जाता है क्योंकि यार ये शारिक थोड़ी बहुत खारिश वगैरह कर लेता है, तो इस वजह से काम ख़राब हो जाता है। बट स्टिल अभी हम अच्छा मैच खेलने की फुल ट्राई करेंगे। तो हम यहाँ पर लैंड होते हैं एक अच्छी सी जगह पर, तो जल्दी से नीचे उतरते हैं गाइस। और आप लोगों को आज तो भाई आपका भाई दिखाई देगा कि प्रो प्लेयर है। तो यार अब मैं सच में सच में सीरियस होके खेलूँगा, सही है। तो मैं यहाँ पर उतरता हूँ और हम उस साइड की तरफ चले जाएंगे थोड़ा, क्योंकि यार हमारे सारे टीममेट्स उधर उतर रहे होते हैं और फिर एक बार यहाँ पर शारिक उतर जाता है और मुझे गुस्सा आ रहा होता है इसके ऊपर। मैं इसे कहता हूँ यार उधर आ जाओ, उधर आ जाओ, बट ये नहीं आ सकता क्योंकि ये पहले ही लैंड हो चुका होता है। तो इसीलिए मैं एक साइड पे चला जाता हूँ और यहाँ पर मैं गन्स वगैरह इकट्ठी करने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पर एक ही घर होता है तो इसमें मुझे पता है इतनी अच्छी तो लूट मिलेगी नहीं, बट स्टिल चलो कोई बात नहीं, देख लेते हैं यार। आ, कोई तो गन मिल ही जाएगी, तो एक गन से भी गुजारा तो चल जाएगा। यहाँ पर सिर्फ एमओ ही मिल रही है, यहाँ पर गोलियाँ शोलियाँ हैं, बट गन तो नहीं मिल रही मुझे। तो देखते हैं यार कोई पिस्टल ही मिल जाए तो गुजारा हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर कोई पिस्टल भी नहीं मिल रही। दरवाज़ा खोलते हैं और गाइज़ मुझे इस गेम की सबसे अच्छी बात यही लगती है भाई, आप दीवारें तोड़ सकते हो, घर तोड़ सकते हो, दरख्त तोड़ सकते हो, भाई हर चीज़ हर चीज़ यहाँ पर फुल एनवायरनमेंट जो है वो ब्रेकेबल है। तो यार ये चीज़ काफ़ी अच्छी लगी मुझे तो। और ये भी देखो यार, ये कितने मज़े की चीज़ है। यहाँ पर रोप्स वगैरह लगी होती हैं, अगर आपने एक माउंटेन से दूसरे माउंटेन तक जाना है तो यार आराम से जा सकते हो, क्योंकि बीच में भाई रस्सियों के साथ फुल केबल कार्स बनाई हुई हैं यहाँ पर। तो खैर छोड़ो फ़िलहाल इसको, और हम लोग जाते हैं भाई सामने की तरफ अपने टीममेट्स के पास, ताकि जाके हम वहाँ पर अच्छा अच्छा गेम प्ले कर सकें। तो शारिक मुझे बुला रहा होता है कि यार मेरे पास बंदे हैं, मैंने कहा फ़िलहाल अभी थोड़ा वेट करो, मैं थोड़ी देर तक आता हूँ, फिर बंदों को देखेंगे। तो मैं अभी यहाँ से निकलता हूँ, पहले मैं अपने दूसरे टीममेट्स के पास जाता हूँ और लूट वगैरह भी इकट्ठी करनी होती है, क्योंकि यार मेरे पास एक भी गन नहीं होती और शारिक कह रहा है कि आ जाओ आ जाओ यार। तो मैं यहाँ पर आता हूँ और भाई ये बाइक को मैं थोड़ा साइड पे कर दूँ, रास्ता ब्लॉक करके रखा हुआ है इस बाइक ने। पहले भी मैं यहाँ पर आता हूँ यार, ये रास्ता ब्लॉक कर देता है, एक दो बार तो मैं आया हूँ और रास्ता ब्लॉक कर देता है ये बाइक। तो जल्दी से यहाँ पर हम लूट वगैरह इकट्ठी करते हैं और लूट मुझे अच्छी मिल जाती है, गुजारा हो जाता है, मतलब सही है, एक गन मिल गई है। तो अब मुझे शारिक आवाज़ें देने लग जाता है, यार वो बंदे मुझे मार रहे हैं, मैं नॉक हो जाऊँगा। मैंने कहा यार अभी थोड़ा वेट करो, मैं आ रहा हूँ, सब्र करो। तो गाइस अब मुझे पता चलता है कि शारिक तो नॉक हो गया, तो मैं जल्दी से यहाँ से निकलता हूँ। भाई मैं कहता हूँ यार शारिक मरना नहीं, मैं आ रहा हूँ, बट वो कहता है मेरी हेल्थ जा रही है यार, मैं कैसे बचूंगा। मैंने कहा यार तुम तुम्हें जीना है यार, मेरे लिए जीना है, लेकिन वो जी नहीं पाता यार, उसे बंदे मार देते हैं। तो उसका वहाँ पर रीबूट कार्ड पड़ा होता है। और इसमें मैं आपको बताऊँ, Fortnite में ना आप लोग बंदे को तब तक रिकॉल नहीं कर सकते हो जब तक आप उस जगह पर नहीं जाओ जहाँ पर वो बंदा किल हुआ है। तो यार वहाँ से उसका रीबूट कार्ड मिलता है और वहाँ से उस कार्ड को उठाकर फिर आप एक वैन में जाते हैं और उस वैन से आप उसको रीबूट करते हैं। तो काफ़ी ज़्यादा लंबा सिस्टम है इसमें, तो इसीलिए मैं जाता हूँ यार, मैं कहता हूँ यहाँ से इसका रीबूट कार्ड कलेक्ट करता हूँ और उसके बाद जाके इसे रिकॉल करूँगा। तो यार मैं कहता हूँ यार शारिक कोई बंदे तो नहीं थे? शारिक कहता है वहाँ पर दो बंदे थे। तो मैंने कहा चलो यार दो बंदे तो मैं आराम से देख लूँगा, तो इसीलिए मैं जल्दी से जाता हूँ। मुझे पता है आप लोग सोच रहे होगे यार तू उधर गया होगा आराम से मर गया होगा, लेकिन देखना आगे देखना मैं कितना ज़बरदस्त सीन करता हूँ। तो let's see, मुझे खुद भी याद नहीं है वैसे क्या करता हूँ, लेकिन चलो देखते हैं क्या करता हूँ। तो यहाँ पर यार ये रोप से दोबारा से मैं जाता हूँ और ये बहुत ही ज़बरदस्त सिस्टम है, दोबारा से मैं इसकी थोड़ी तारीफ़ कर देता हूँ। मैग्नेट से बंदे को उठा के ले जाता है भाई, क्या ज़बरदस्त सिस्टम है। वो सामने की तरफ बंदे हैं गाइज, वहाँ पर सामने आपको रीबूट कार्ड का आइकन भी नज़र आ रहा होगा ब्लू कलर का, और I think ये 200 मीटर दूर है कुछ जगह। तो मैं जल्दी से यहाँ से जाता हूँ और मेरे पास स्नाइपर है। मैंने कहा यार दूर से निशाने लेके आराम से मार लूँगा इन बंदों को, बट यार मैं गलत था क्योंकि पास आना ही पड़ता है, काफ़ी ज़्यादा दूर होते हैं, तो मैं इसीलिए पास आता हूँ और मैं सोचता हूँ ये बंदा है, बट ये बंदा नहीं होता। तो मैं यहाँ पर दूसरी साइड से जाता हूँ ताकि बंदे मुझे अच्छे से नज़र आ जाएँ। और ये सामने बंदा घूम रहा होता है और बहुत ही ज़्यादा फ्री हो रहा होता है, अपने बाप की रोड समझ रहा होता है और यहाँ पर आराम से रोडों पे घूम रहा है। भाई Fortnite खेल रहे हो यार, इसमें बंदा आके आपको मार सकता है, आराम से नहीं घूमो रोडों के ऊपर, कवर लेके बैठा हो तो यार कवर में नहीं होता तो जल्दी से अपना कवर बनाता है। और मैं फिर भी इसको डैमेज तो देता हूँ, 48 का डैमेज दिया मैंने, बट स्टिल ये बंदा भागने में कामयाब हो जाता है और मेरे सामने आ रहा होता है, लेकिन तभी इसका दूसरा टीममेट मेरे ऊपर फायरिंग शुरू कर देता है दूसरी साइड से। तो गाइज मैं ना काफ़ी डर जाता हूँ यहाँ पर, क्योंकि अगर आप लोग Fortnite के अंदर किसी भी ऑब्जेक्ट के पीछे भाई छुपते हैं तो वो ऑब्जेक्ट ब्रेकेबल है ऑब्वियसली, तो वो बंदा गोलियों से इस ऑब्जेक्ट को फाड़ देगा और फिर उसके बाद क्या होगा वो आप लोगों को भी पता है, ठीक है। तो वो बंदा आपको भी यार मार सकता है, ये बात है, ठीक है। तो ये बंदा मेरे पास आ जाता है तो मैं यार इस एक बंदे को तो आराम से नॉक करूँगा पक्का। और भाई नॉक कर लिया आपके भाई ने। अब जल्दी से मैं इसे फिनिश करता हूँ भाई, ख़त्म, एलिमिनेट कर दिया भाई। नहीं भाई पास तो आना ही नहीं है ना, ज़्यादा ही फ्री हो गया था, मेरे पास आ रहा है। मैंने कहा यार इसे तो फिनिश करते हैं जल्दी से। अब मैं मेड लगाता हूँ यार, मैं डर भी रहा होता हूँ कि यार वहाँ से वो दूसरा बंदा आ ना जाए इसका टीममेट, लेकिन कोई नहीं यार, ओपन में लगाएंगे भाई, बदमाशी है फुल, लगाएंगे मेडकिट, ठीक है। यहाँ पर हम मेड लगाते हैं जल्दी से और निकलते हैं। मैं कहता हूँ शारिक का रीबूट कार्ड उठाना है भाई, उसको रीबूट करना है, गधों की तरह वो आगे जाके मर गया। और इसमें एक और प्रॉब्लम ये है गाइज कि रीबूट कार्ड भी एक्सपायर हो जाता है। अगर आप 100 सेकंड में 200 सेकंड में जो है वो रीबूट कार्ड नहीं उठा सकते तो भाई वो एक्सपायर हो जाता है। I think तो ऐसे ही होता है कुछ, अगर ऐसा नहीं होता तो यार मुझे बता देना, वैसे मेरा ख्याल है यही होता है, रीबूट कार्ड एक्सपायर हो जाता है, क्योंकि आप लोग देखें ऊपर सेकंड्स भी चल रहे हैं रीबूट कार्ड के, जो कि एक्सपायर कर देगा उसे ऑब्वियसली। तो मैं जल्दी से जाता हूँ और रीबूट कार्ड कलेक्ट करने की कोशिश करता हूँ। जल्दी से मैं जाता हूँ यार, अभी मुझे पता है वहाँ पर और भी बंदे हैं, लेकिन फिर भी मैं कहता हूँ यार अब शारिक को रीबूट करना है यार, उसके बगैर गेम में मज़ा ही नहीं आ रहा यार। जब जब भाई नहीं खेल रहा मेरा तो मेरा दिल टूट रहा था यार, इसीलिए मैं आगे आगे जाऊँगा और मैं उसका रीबूट कार्ड उठाऊंगा। बट यहाँ पर आप देख रहे हैं नीचे सामने बंदा घूम रहा है काले कलर के कपड़े पहन के, और भाई ये बंदा मुझे काफ़ी गंदा डैमेज देता है और इसका एक और टीममेट भी आ गया यार, ये तो दो बंदे आ गए, अब तो काम ख़राब हो गया यार।
मैं डर गया गाइस, यहाँ पर मैं बहुत ज़्यादा डर जाता हूँ। आगे देखना बहुत ज़्यादा ख़तरनाक सिचुएशन है, दो बंदे एक साथ आ गए हैं और डैमेज पड़ा, एक को तो नॉक कर दिया आपके भाई ने, ठीक है। अब मैं दूसरे बंदे की तरफ भागने की कोशिश करता हूँ और देखता हूँ उसको जल्दी ख़त्म करूँ, लेकिन यार वो बंदा बहुत ज़्यादा छलांगें उठा रहा था और छलांगें मार रहा था, ठीक है, और जंपे उठा रहा था <laughs> सॉरी, तो जंपे उठा रहा था और छलांगें मार रहा था, इसीलिए यार मैं उस बंदे को नॉक नहीं कर पाता, लेकिन डैमेज मैं उसको भी अच्छा खासा दे देता हूँ, ठीक है। और मेरी गन की गोलियाँ भी यहाँ पर ख़त्म होने वाली होती हैं, तो मैं डर रहा होता हूँ यार कहीं गन की गोलियाँ ही ना ख़त्म हो जाएँ, बट फिर भी मैं यार उसको दो तीन और गोलियाँ शोलियाँ मारता हूँ, बट उसे कुछ ख़ास फ़र्क नहीं पड़ता, डैमेज वैमेज तो पड़ता है लेकिन यार वो मरता नहीं है, फिनिश नहीं होता। तो मैं कहता हूँ यार मेरी हेल्थ बहुत कम है, मुझे जाना चाहिए। तो मैं जल्दी से आ, आप देखो दो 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 रह गई है भाई मेरी हेल्थ, लिटरली दो रह गई है, और मेरे पास कुछ भी अभी ना तो मेड है और ना कोई चीज़ है जो मैं अपने आप को रिकवर कर सकूँ और हील कर सकूँ। तो मैं जल्दी से यहाँ से भाग जाता हूँ। मैं कहता हूँ यार इधर भागने में ही भलाई है, फिर भी मेरे सामने ये बंदा आ जाता है तो मैं कहता हूँ यार इसे तो फिनिश कर दूँ, लेकिन यार फिर से वो दीवारें बना लेता है अपने सामने। Fortnite में यार ये दीवारें आपके लिए तो बहुत फ़ायदेमंद साबित होती हैं, बट आपके दुश्मनों के लिए भी सेम टू सेम यार ऐसी फ़ायदेमंद साबित होती हैं। तो मैं सामने फिर एक बंदे को एलिमिनेट कर देता हूँ। भाई आपका भाई फुल चौड़े में चल रहा होता है, और यहाँ पर इतने सारे बंदों को लपेटने के बाद मैं ऐसे जल्दी से भागने की कोशिश करता हूँ, क्योंकि यार मेरे पास तो हेल्थ है नहीं फिलहाल। मुझे ये मिलती है यार, ये पता नहीं क्या होती है, ये कैंस वगैरह होते हैं या पता नहीं क्या होता है, इसको यार ब्लास्ट करो ना तो आपको पावर मिलती है। अब देखो ये मैंने ब्लास्ट किए, थोड़ी बहुत तो मेरी हेल्थ जो है वो फुल हुई है, फुल तो नहीं हुई, हाफ से भी कम है, लेकिन कोई नहीं, फिर भी गुजारा चल जाएगा। तो मैं जल्दी से यहाँ से निकलने की कोशिश करता हूँ और सामने से एक बंदा आ रहा है यार, ये तो रोबोट है यार, सॉरी, यहाँ पर इसमें रोबोट्स भी होते हैं, तो यार आप लोग ध्यान से खेलना, क्योंकि यार रोबोट्स जो है वो उनको छेड़ोगे तो यार वो आप पे अटैक करेंगे और वो मरते भी नहीं हैं जल्दी। आम बंदा तो मर जाएगा ना, रियल एनिमी मर जाएगा, लेकिन ये रोबोट्स मरते भी नहीं हैं। वो पबजी में होते हैं ना बॉट्स, वो तो जल्दी मरते हैं, ये मरते भी नहीं हैं इधर के रोबोट्स। चलो खैर अभी हम जल्दी से यहाँ से निकलने की कोशिश करते हैं गाइस। तो गाइस मैं अब जल्दी से आगे जाने लगता हूँ और तभी मुझे पता चलता है कि कोई बंदा पीछे से मुझे गोलियां मार रहा है, तो मैं भी पलट के शेर की तरह वार करता हूँ उसके ऊपर। यहाँ पर मैं काफ़ी ज़्यादा डर जाता हूँ क्योंकि यार मेरी हेल्थ इतनी ज़्यादा नहीं है, तो इसीलिए यार, और वो दीवारें शिवारें बना लेता है, डैमेज तो मैंने भी उसको अच्छा दिया था, लेकिन मैं यहाँ पर नॉक हो जाता हूँ और भाई गेम यहाँ पर ख़त्म हो जाती है। तो आगे नेक्स्ट मैच देखना, उसमें तो पक्का विक्ट्री करूँगा, झूठ नहीं बोल रहा गाइस, सच बता रहा हूँ कसम से। अब तो मैं फुल ट्राई करूँगा गाइस, सच बता रहा हूँ, मुझे रोना आ रहा है। मैं <laughs> कोई नहीं यार, रोएंगे नहीं बच्चों की तरह, हिम्मत से खेलेंगे, हंसेंगे भी नहीं, ठीक है। <laughs> लेकिन मैच में जो है इस बार विक्ट्री तो पक्का है भाई।
चुप गए खेलने होते हैं नहीं और आ जाते हैं खेलने शाला।
तुम चुप करो बच्चे, जाओ फीडर पियो, ठीक है ना, इस बार विक्ट्री पक्का है, मैं देखता हूँ कैसे विक्ट्री नहीं होती, क्यों शारिक? तो गाइस शारिक कहता है कि हम पूरी कोशिश करेंगे यार विक्ट्री करने की इस बार, क्योंकि यार बहुत सारे मैच हमने लगा लिए हैं बट विक्ट्री नहीं मिल रही थी हमें, तो इसीलिए यार इस बार विक्ट्री तो बहुत ज़रूरी है। तो इसीलिए जल्दी से हम यहाँ पर लैंड होते हैं और हमें लगता है यार यहाँ पर ज़्यादा बंदे नहीं आएंगे, बट यहाँ पर काफ़ी सारे बंदे आते हैं, तो इसीलिए मैं जल्दी से यहाँ पर साइड पे लैंड होता हूँ। और नीचे कोई चीज़ें उड़ी होती हैं, मैं समझता हूँ कोई बंदे लैंड हो रहे होते हैं, बट बाद में मुझे पता चलता है कि यार ये तो ड्रोन्स हैं और ये ड्रोन्स ऐसे हर टाइम यहाँ पे उड़ते रहते हैं और जो बंदा इस एरिए को भाई कब्जा लेता है, मतलब इस एरिए पर कब्जा कर लेता है, तो ये ड्रोन्स उसके हो जाते हैं और ये ड्रोन्स उसको सारा व्यू वगैरह देते हैं भाई कहाँ पर एनिमीज़ घूम रहे हैं। तो इसीलिए मैं यहाँ पर आ जाता हूँ, आराम से गन्स वगैरह उठा लेता हूँ, स्कारल वगैरह, शॉर्ट गन्स वगैरह, मुझे अच्छी अच्छी गन्स मिल जाती हैं। यहाँ पर उसी भी पड़ी होती है तो उसे भी उठा लेता हूँ। नेड भी मिल जाते हैं मुझे, यहाँ पर थ्री नेड्स होते हैं, पता नहीं ये तीन नेड्स कौन से अजीब से नेड्स हैं इसके अंदर, लेकिन फिर भी मैं इन नेड्स को उठा लेता हूँ और यहाँ से मैं आगे जाने की कोशिश करता हूँ। और शारिक को कोई बंदा नॉक कर देता है तो मुझे पता चलता है कि वो बंदा ऊपर है और यहाँ खड़ा हुआ है, सामने की तरफ खड़ा हुआ है। तो मैं जल्दी से गन निकालता हूँ, उसके ऊपर एम रखता हूँ और भाई यहीं पर उस बंदे को नॉक कर दिया, उसे पता भी नहीं चला हुआ क्या है उसके साथ। तो मैं जल्दी से यहाँ पर आता हूँ और शारिक को रिवाइव भी देता हूँ। आप लोग नीचे देख रहे होंगे यहाँ पर ये फ्लैग ब्लू होता जा रहा है और ये फुल होता जा रहा है। तो यार ये फ्लैग, ये एरिया अब हमारा हो गया है और ये स्क्वायर पूरा जो है ये हमारा हो चुका है अब। तो इस जगह का नाम है एनविल स्क्वायर। तो यार ये जगह अब हमारी हो जाती है और सारे बाहर के एनिमीज़ हमें नज़र आने लग जाते हैं हमारे ड्रोन्स के ज़रिए। तो जल्दी से हम इन बंदों को मारते हैं और इनके सामने रेड रेड मार्क्स आ जाते हैं और भाई ये पूरे जो है हमें नज़र आ रहे होते हैं दीवारों के अंदर से भी। पता नहीं ये क्या सिस्टम है, बट बहुत ही मज़ेदार सिस्टम है जो इस एरिया को ऑक्यूपाई कर लेता है तो ये उसी का एरिया हो जाता है। और तो जल्दी से हम यहाँ पर बंदों को फिनिश करते हैं। यहाँ पर एक बंदे को मैं एलिमिनेट कर देता हूँ और उसके बाद दूसरा बंदा मुझे सामने की तरफ नज़र आ रहा होता है और भाई उसको मेरा टीममेट एलिमिनेट कर देता है। तो यार अब मुझे शारिक बताता है कि यार मैं यही करने की कोशिश कर रहा था कि इस एरिया पर मैं अपना कब्जा जमा लूँ ताकि मुझे सारे एनिमीज़ नज़र आएँ। तो मैंने कहा चलो यार ठीक है, ये अच्छा कर रहे थे तुम। वैसे मुझे ये नई चीज़ पता चलती है, वैसे मैंने पहले कभी ऐसा Fortnite में किया नहीं है। तो अभी यहाँ पर एक बंदा छुप रहा होता है तो जल्दी से उसे एक हेड पड़ता है और भाई सीधा नॉकडाउन हो जाता है भाई साहब। आज तो भाई यहाँ पर धूम ही मचा दी है। ये जो एरिया हमने ऑक्यूपाई कर लिया भाई, इससे जो हमारे रास्ते खुल गए हैं ना भाई, क्या ज़बरदस्त बात हो गई है। सारे एनिमीज़ हमें नज़र आ रहे हैं और आराम से मेरे यहाँ पर तीन किल हो जाते हैं आते साथ ही। तो भाई जल्दी से मैच को एंडिंग पे लेके जाते हैं ताकि आप लोगों को दिखाएं कि इस मैच में हमने विक्ट्री की या नहीं। तो गाइज इस मैच में मैं फिनिश हो जाता हूँ। शारिक मेरा रीबूट कार्ड उठा लेता है और मुझे जल्दी से रीबूट करने के लिए आ जाता है। इस मैच में शारिक भी काफ़ी अच्छा खेलता है तो मैं भी यार रीबूट हो जाता हूँ। उसके बाद देखना गेम प्ले काफ़ी अच्छा होगा, काफ़ी ज़्यादा मतलब ख़तरनाक लोग भी आएंगे। बस अभी नौ एनिमीज ज़िंदा रह गए हैं तो मैं रिबूट हो जाऊंगा जल्दी से। तो I think ये नौ ही बंदे रह जाएंगे। तो मैं रिबूट हो गया हूँ गाइज, मैं वापस आ चुका हूँ। तो इस मैच में यार हमारे किल भी अच्छे जाते हैं, छः किल हो जाते हैं मेरे और शारिक को भी कोई नॉक कर देता है। इतनी देर में मुझे पता चलता है कि यार शारिक को किसी ने नॉक कर दिया है। शारिक मुझे कहता है यार मुझे रिवाइव दे दो, तुम छोड़ो यार उस बंदे को किसी ने मार दिया है। मैं कहता हूँ चलो यार कोई मसले वाली बात नहीं है, मैं शारिक को जल्दी से रिवाइव दे देता हूँ गाइज। और यहाँ पर हमारी टीम वापस से जो है वो रिवाइव हो जाती है और हमारी टीम वापस से जो है रीयूनाइट हो जाती है। और टोटल कुल मिला के जो है गेम में अभी छः बंदे अलाइव हैं, जिसमें से तीन हम हैं और तीन कोई और हैं। तो मतलब तीन तीन वाली दो स्क्वाड्स हैं, एक हम लोग और एक वो लोग। तो देखते हैं अब क्या होता है आगे। तो जल्दी से मैं यहाँ पर जंप उठा के बाहर की तरफ जाता हूँ और मैं कहता हूँ यार जल्दी जल्दी बंदे मिले, गेम फिनिश करें। तो अभी टोटल गाइस चार बंदे अलाइव रह गए, मतलब एक ही बंदा कोई और है। तो मैं शारिक को कहता हूँ शारिक आखिरी खेल मैं करूँगा। और यहाँ पर नंबर थ्री को कोई नॉक कर देता है, तो I think वो सामने वाली साइड पे होता है बंदा। तो मैं और शारिक दोनों मिल के जाते हैं। मैंने कहा शारिक ध्यान से, अभी खुद नॉक नहीं हो जाना और फिनिश नहीं हो जाना।
ये ना हो कि खुद फिनिश हो जाओ तो इस बार भी विक्ट्री ना हो। तो शारिक कहता है कोई मसले वाली बात नहीं है, हम ध्यान से खेलेंगे। तो शारिक कहता है वो सामने की तरफ बंदा भाग रहा है, तो मैं यार उस बंदे को फायर करने की कोशिश करता हूँ, बट उस बंदे के पास काफ़ी ज़्यादा जो है नई नई पावर्स होती हैं और इसके अंदर अभी कुछ अपडेट्स भी आई हुई हैं पावर्स वाली, तो वो पावर यूज़ कर रहा होता है बंदा। तो मैं यहाँ पर उसको काफ़ी सारी गोलियाँ मारता हूँ। अभी ये डैमेज पड़ा, डैमेज पड़ा और शारिक ने फिनिश कर दिया। एंड that's it guys, ये हमारी विक्ट्री हो जाती है। और बाकी कैसी लगी आपको ये विक्ट्री गाइस, और बता देना यार मुझे कोई और गेम कौन सी खेलूँ, सजेशंस वगैरह दे देना। बाकी थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।